हलो दोस्तों नमस्कार मैं प्लंबर टेक्निशन गोविंद मोरिया आप लोग को अपने यूटूब चैनल मोरिया प्लंबिंग वर्क में एक नया वीडियो दिखा रहे हैं देखिए ये मुंबई के मुलून सहर में जोकी सप्नानगरी में टेकूट विल्डिंग है यहां पे बीविंग में काम चाल हुए आटमले पर तो आपको दिखा रहे देखिए ये जैकवार का थर्मोश्टिक डाइवेटर है जोकी यह अपना सावर एरिया है इसका दोखुट में इस पाउट का पॉइंट हमने दिया हुआ है और ये लाइन सीधा सीधा यहां से एक यलबो औ में डारेक्ट डाइवेटर को अटेच हो रहा है उसके बाद आपको दिखा रहा है कि ये इस तो इस पाउट का हो गया और नीचे का लाइन एक दिख रहा है वो सीधा मेल लाइन है जो कि मेल लाइन उपर से केनेक्ट हो रहा है सीधा सीधा आमने जिरी मार के उपर से लाइन मेल लाइन में ले लिया है और लेब साइड का गरम लाइन है, जो की सिधा सिधा ये भी बाहर निकल रहा है, गीजर बाहर लगाएंगे, ओनलाइन गीजर आएगा, और इसमें सावर में दो पॉइंट जाएगा, एक लेब साइड और एक सामने सिधा वाला, जो की सिधा सिधा ये भी हमने उपर खोड़ा इसके बाद आपको दिखाना चाहते हैं यह हमारा मेन नानी ट्राफो का और इसका बेसिन का आउट लेट जा रहा है देखिए सीधा वाश बेसिन का और यह बीच में एक जे स्प्रे का पॉइंट और बेसिन का नल का पॉइंट यह सीधा-सीधा ऊपर से पाइप मेन लाइन को पॉइंट लाइन का जो कि सिधा लाइन एक दम से वो फ्रस्वाल सीधा-सीधा बाहर चला गया और चार इंच का लाइन चेर बेकेट हो गया है मेन लाइन में किनेक्ट हो रहा है यहां पे जेस्परे अरिया में होल मारने के लिए कुछ प्राब्लम नहीं होगा आराम से हो दोस्तों आप हमारे चैनल मोरिया प्लम्मिंग वर को सस्क्राइब नहीं किये तो प्लीज सस्क्राइब करें ताकि हम अच्छे से अच्छा बेटर वीडियो आप तक पोचा सकें नमस्कार दोस्तों जाएं